नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Live, मैं हूं आपके साथ कंचन। आपको बता दें कि जब चुनाव आता है तभी राजनीतिक पार्टियां जो हैं वो राजनीति में अपना पांव और जमाने की कोशिश करती है और जनता के मुद्दों को तभी ज्यादा ही सुना जाता है। वही हो रहा है Bihar की राजनीति में। आप देख ही सकते हैं कि किस तरह से नीतीश कुमार ने भी जो मौन धारण कर लिया था, हर मुद्दे पे वो कह रहे थे कि हमने तो देखा ही नहीं है, हमने तो सुना ही नहीं है। वही नीतीश कुमार आज कुछ दिन पहले से वो हर सवालों का जवाब दे रहे हैं, जिसमें कि उन्होंने नीति आयोग की रिपोर्ट का भी जवाब ये दे दिया कि Bihar को विशेष राज्य का दर्जा मिलेगा तो Bihar फिसड्डी नहीं कहलाएगा। वही नीतीश कुमार, आपको याद होगा कि जब उनसे पहला बार क्वेश्चन किया गया था कि नीति आयोग की रिपोर्ट में Bihar फिसड्डी क्यों है, तो नीतीश कुमार ने जवाब दिया था कि हमने तो देखा ही नहीं है। ये सब क्यों हो रहा है आप भी सोच ही रहे होंगे, क्योंकि जो चुनाव आने वाला है एक साल बाद, जिसको लेकर Bihar के जितने भी पार्टी के राजनेता हैं वो अपनी तैयारी में लग चुके हैं कि आखिर जनता को ही हम नहीं मनाएंगे, जनता ही हमसे नाराज हो जाएगी तो उन्हें वोट कौन देगा। अब आप सोच रहे होंगे कि इन सब मुद्दों के बारे में हम आपको क्यों बता रहे हैं। आपको बता दें कि BJP, जो BJP के लोग हैं, उन्होंने अपनी रणनीति बनानी शुरू कर दी है चुनाव को लेकर। आपको बता दें कि चंडीगढ़ में अभी जनसंपर्क अभियान चल रहा है, जिसमें कई इलाकों में जाके BJP के मंत्री, Bihar कोटे के मंत्री जै-, जैसे कि जीवेश, अ, जीवेश कुमार, जैसे कि राजीव रंजन झा और सम्राट चौधरी अभी चंडीगढ़ में जनसंपर्क अभियान में मौजूद हैं। अब आप सोच रहे होंगे क्यों, तो हम आपको बता दें कि जो अगले साल जो विधानसभा का चुनाव आने वाला है, जिसको लेकर केंद्र के तरफ से उन्हें भेजा गया है, क्योंकि आपको बता दें कि चंडीगढ़ में बिहारी मजदूर सब रहते हैं और बिहारी मजदूरों का वोट पाने के लिए BJP ने ये रणनीति बनाई है, जिसमें कि आपको बता दें कि सम्राट चौधरी, राजीव रंजन झा और कुछ Bihar कैबिनेट के मंत्री जो BJP कोटे से हैं वो अभी वहां मौजूद हैं। वहीं आपने देखा कि मुकेश सहनी जो वीआईपी के तरफ से, वो भी पांच राज्यों में जाके अपना जनसंपर्क अभियान रैली निकालते ही रहते हैं। वहीं अब Bihar में चुनावी माहौल बन रहा है, जिस तरीके से रणनीतियां बन रही है और नया कुछ तो जरूर सामने हर रोज आपको दिखेगा ही।
बहरहाल खबरों में बने रहने के लिए देखते रहें Bharat Live.
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।